हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं kathal की झटपट बनने वाली सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ये सब्ज़ी हमने अपनी नानी से सीखी है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा।
kathal ki sabzi बनाने के लिए यहाँ पर हमने आधा किलो kathal ले लिया है और इसको हमने काट के इस तरीके से तैयार कर लिया है। काटने के बाद मैंने इसको अच्छी तरीके से धोया है और कपड़े से पोंछ लिया है। जनरली kathal ki sabzi बनाते वक्त लोग या तो बीजों को अवॉइड करते हैं या फिर उनका एज it is use करते हैं, लेकिन kathal ki sabzi का असली टेस्ट इसके बीजों में ही होता है। तो आप इसको छील के और काट के डालिए, मैं बताती हूँ कैसे। सबसे पहले इसके ऊपर, इस बीज के ऊपर जो वाइट लेयर है, उस वाइट लेयर को आप छील के निकाल दीजिए। जब आप इस लेयर को निकालेंगे तो आपका बीज इस तरीके से निकल के आ जाएगा। अब जो इस बीज के ऊपर स्किन है, इस स्किन को हमें इसके ऊपर से निकालना है। जैसे कि अदरक की स्किन को हम निकालते हैं, उसी तरीके से इसको भी हमें स्क्रैच करते हुए निकालना है। इस बीज के ऊपर जो वाइट कलर की स्किन थी उसको मैंने निकाल दिया है। स्किन निकालने के बाद देखिए ये इस तरीके का दिखाई दे रहा है। और अब अगर आपका बीज ज़्यादा बड़ा है तो आप उसको चार टुकड़ों में काट लीजिए, छोटा है तो दो टुकड़ों में। ये देखिए, और यहाँ पर मैंने पहले से ही सारे बीजों को अच्छे तरीके से छील के और काट के तैयार कर रखा है। kathal ki sabzi बनाते वक्त एक बात और ध्यान रखें, हमेशा कच्चे kathal की ही सब्जी बनाएं, क्योंकि पके हुए kathal ki sabzi कभी भी खाने में टेस्टी नहीं लगती है। आज हम kathal बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही स्वादिष्ट बना के तैयार करेंगे। इस kathal को ना ही हम फ्राई करेंगे ना ही हम बॉईल करेंगे। तो सबसे पहले हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है। गैस पे हमने एक कुकर रख लिया है, क्योंकि आज हम kathal बनाने वाले हैं कुकर में। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच टेबलस्पून Cooking Oil, क्योंकि kathal में Cooking Oil थोड़ा ज़्यादा पड़ता है, तभी हमारा kathal टेस्टी बनके तैयार होता है। ऑयल हमारा हीट हो चुका है, तो गैस का फ्लेम यहाँ पर हम कर लेंगे लो और इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून Jeera, दो pinch Hing, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्ची। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधा छोटा चम्मच Haldi पाउडर, एक छोटा चम्मच Kashmiri Lal Mirch Powder, ये हमारी सब्ज़ी को बहुत ही अच्छा कलर देगा। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों को। और अब हम इसमें डालेंगे kathal जो हमने काट के रखा था। kathal को मसालों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। हमने अपने kathal को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, तो अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं बाकी के स्पाइसेस। एक बड़ा चम्मच Dhania पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच गरम मसाला। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। हमने अपने kathal में सारे मसाले अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए हैं, तो यहाँ पर अब हम कुकर की लिड लगा के लो टू मीडियम फ्लेम पे इसमें एक विसल लेंगे। एक विसल आ चुकी है, गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। कुकर का प्रेशर हमें रिलीज़ नहीं करना है, इसे अपने आप ठंडा होने दें। कुकर हमारा ठंडा हो चुका है, तो एक बार खोल के हम kathal को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए हमारा kathal बनके एकदम तैयार है। बिना फ्राई करे, बिना बॉईल करे कुकर में हमने कितना परफेक्ट kathal बना के बहुत ही कम समय में तैयार कर लिया है। मैंने इसको चेक कर लिया है, ये बिल्कुल परफेक्टली कुक हुआ है। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा Dhania ऐड कर लेते हैं। हमारा स्वादिष्ट kathal बनके तैयार है। दही, आम, kathal और पराठे का कॉम्बिनेशन बहुत ही फ्लेवरफुल, बहुत ही परफेक्ट लगता है। आप भी एक बार इस कॉम्बिनेशन को ट्राई कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।